जा रही है इस संबाब को सार्थक बनाने जा रही है मेरी सयोगी रूबिका लियाखत आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है जोड़दार तालियों से चौपाल का आगाज एक बार फिर से और अब चौपाल के मंच पर एक ऐसा नाम जिसे शायद 54 दिन पहले पता नहीं था कि मैं मध्यप्रदेश का सीम बन जाओंगा यह वो नाम है जो डॉक्टर साहब के जरीय भी जाने जाते हैं पहलवान के तौर पर भी जाने जाते हैं बीजेपी में शिक्षित नेताओं की अगर आप एक फेरिस तैयार कर लें तो उसमें शायद अवल आते हैं LLB किया है, MBA किया है, MA किया है, PhD कर दी है। डॉक्टर मोहन यादव इस वक्त नए नवेले मुख्य मंत्री मध्यप्रदेश के हमारे साथ मौझूद है। जोरदार तालियों के साथ स्वागत। 42 साल हो गएं राजनीती में, 54 दिन हो गएं मध्यप्रदेश की कुर्सी पर बैठे हुएं, सच बताईएगा, पहला फोन किसका आया और कर क्या रहे थे आप। देखें, हमारे यहां तो विधायक दल की वेठक थी, और मैं आखरी पंक्ती में अपने मित्रों से बात कर रहा था, साथ के विधायक थे, और सुभाई ग्रूप से हमारी पार्टी की जो परंपरा है, इसके पेले एक कामन फोटो सेशन भी हुआ, उस कामन फोटो सेशन में अपने मन से पार्टी से जुड़े हो, यह हमारी परंपरा है, लेकिन आपने बताया है, सबसे पहला फोन किसका आया, फोन किसी का नहीं आया, बस ऐलान हुआ, और क्या है, तो जब आप वहां उस पंक्ती में बैठे हुए थे, और जब कहा के डॉक्टर मोहन यादव, तो आपको यह नहीं लगा कि मेरे लिए कह रहे हैं कि कभी नहीं लगा, यह हमारे यहां, जो काम दे दे, जैसा काम दे दे, स्थिरमन से वो काम करने की परंपरा है, इसलिए कोई बहुत बड़े बन गए, हम मुख्यमंत्री बन गए, तो बड़े आदमी बन गए, ऐसा मनन तब आज है, जो है सामाने कारेकरता के नहीं से काम करना, यह हमारी भाजपा कारेकरता की विश्वास था, आपको इस बात का विश्वास था या आपको उम्मीद थी कि आप CM बन जाएंगे, नहीं मैंने, फिर दोबारा बोल रहा हूं कि मैं कभी ऐसा सोचते ही नहीं कि मैं कोई बहुत बड़ा आदमी हूं, लेकिन पार्टी जो काम देगी मैं अच्छे से करने में विश्वास करता हूं, यह मुझे confidence है। बात नहीं बनेगी और जब मैं अपने मंत्री मंडल की तरफ देखता हूं, तो हमारे मंत्रियों में कई ऐसे हैं जो पहली बार के मंत्री हैं, मैं वैसे विविन प्रसासनिक पदों पे रहा हूं, तो मैं इस बात को समझता हूं कि सीधे किसी को चेर्मन बना देना, सीधे मं और जवाबदारी देदेने में थोड़ी सी प्रसासनिक ट्रेनिंग कर दें तो उसको गुणवत्ता कई बना ज्यादा बढ़ जाएगी और जवाब देही और पारदस्ता का भी बड़ा रोल रहेगा, और उसी नाते से हमने मंत्री मंडल के गठन के बाद दो दिन की ट्रेन विद्टन है, तो उनने उनके अनभुझी साजाय किये, कई प्रसासनिक द्रष्टी से अनभवी लोगों को हमने आमंत्रित किया, रामभाल महाल गी हमारे प्रस्पेक्शन संस्थान है मंबई का, उनके माध्यम से भी और भारत सासन के नेति आयोग के माध्यम से हमने ट्रे क्या देना चाह रहे हैं देखे सुसासन का अगर सुप्रीम कोट ने ने किया आए कि लाउड स्पिकर किस इस तर तक बजाया जाना चाहिए किन कि परमीशन है तो मैं समझता हूं कि अगर कानून का पालन कोई भी हो सब को करना यह हमारी जवाब दे ही है कानून का राज है सु तो इससे दोनों तरह से नुकसान है सरीज की द्रश्टी से भी और कानून भी तूटता है तो इसलिए स्वाभाई गूरूप से हमने का कि अगर फैसले लेने से कत्राइंगे नहीं आप कड़े फैसले अगर जवाबदारी दी तो फिर कैसे कत्राइंगे तो फिर UCC वहां उ दूराना चाहूँ है शर्श्वी प्रधानमंत्री के नेतरत में जो केंदर सरकार के द्वारा बताया जाएगा राज सरकार अक्षर सह उसका पालन करेगा लेकिन आपका विचार क्या है मेरा विचार मोदी जी के साथ चलने का यू सीसी के फेवर में है आप मैंने फिर कहा क जेसे हमारी भारसरकार चाहेगी निश्यतरूप से हम वो सब करेंगे आपका पहला इंटर्व्यू है CCM बनने के बाद लेकिन आप जलेवी अभी वी बड़ी अच्छी बना रहे हैं ने जलेवी नहीं बना रहा में सिधे बता रहा है पुहा जलेवी, तो जैन की खासियत है, आईए आपको निश्यद रूप से मिस्ठान हमारे जलेवी की रूप नहीं है, और आप वहाँ से तीन बार विदायक चुन कर आए है, बहुत दन्यवार, बहुत बदाई है, मुझे अच्छा लग रहा है, तो इसी बात पर बता दीज को लेके चलते हैं, जिसके आधार पर हमारी विचारदा वर्सों वर्सों तक दुनिया के सारे लोग जानते हैं, इसनाते से हमारी सासन करने की आधार पर चाहे कामन सिविल कोड हो या जो जो भी भविश में भार सरकार हमको इस दिसामे मार्दसन करेगी, हम निश्यद रू उत्रदेश के यादव वोटर्स बीजेपी को वोट करेंगे आपके चहरे को देख करेंगे। सभाई ग्रुप से राजनीतिक दिल के कारेकरता होने के नाते से हमारे अपनी जहां में समझ सकता हूं कि मैं भाजपा के नाते से भी नी गया था। क्या स्थिती बनी है। वो एक अपनी अलाइंस से जो लालू जी और नितिज जी का था। सभाई ग्रूप से नितिज जी उससे बाहर आया और भाजपा से जुड़े तो मुझे तो अनन्द आया इस बात के लिए। तो नितिज जी कैसे मुख्यमंत्री लगते हैं आपको। मैं ये थोड़ी बोल सकता हूं। नितिज जी का तो अपने आप में हमारे साथ लंबा अनुभव है और भारतिजनता पर्टी के नाते से मैं समझ सकता हूं कि उनका सबसेदा सरकार में साथ रहने का अनुभव तो हमारे साथ कही है। नहीं तो मैं बारा दिन पहले आपसे ये सवाल पूछती तो आप कहते हैं नहीं माहोल खराब है। नितिज जी से हो नहीं पा रहा है। लेकिन भारतिय इंता पर्टी के साथ उनका वरसों से अनुभव रहा है। रहा हूं सब जानते कि बिहार को कई मामलों में उनने अगर अगरगणनी राजी की दिरूप में लाये है। अगरे हम बिहार और उत्तरप्रदेश आप वहां गए थे इसलिए इस बारे में चर्चा करनी जरूरी थी। विपक्ष आपको चैलेंज कर रहा है बीजेपी को। राहुल गांधी कह रहा है कि जातिगत जनगनना करवा के दिखाएगे ना। आप तो OVC का बड़ा चेहरा है। आपने कहा कि नहीं मुझे जाति में मत बातो। लेकिन जातिगत जनगनना हुनी चाहिए कि नहीं हुनी चाहिए कि मध्यप्रदेश में होगी कि नहीं। देखो माननी प्रधानमंत्री ने केवल देश में चार जातियां बताई है। और मैं उनकी बात से सहमत हूँ। उन चार हो जातियों के अलावा उन जातियों पर बात करना मुझे लगता आज के सवसर पर बिमानी होगा। पर जातिकर जनगरना होनी चाहिए कि नहीं। बाद में उनने निमंत्रन तक ठुकरा दिया। तो ये कांगरेस का चरितर सब ने देखा है। और वो क्या उनके उनके साथ माने वाल सब लोगों के चरितर दुनिया देख रही है। उस दिन नहीं गए ना बाइस को नहीं गए बाद में तो जाएंगे। मैंने आपसे फिर निमिदन किया कि भई मैं आपको निमंत्रन अगर देता हूँ तो कोई ऐसा विक्ति नहीं है कि भगवान राम के निमंत्रन को ठुकराए। चलो कोई बात नहीं पुराना जमाना था जब आपने विरोध कर लिया होगा लेकिन सुप्रिम कोड ने डिसाइट किया। सुप्रिम कोड के दिये गए फैसले के अधार पर भगवान राम का मंदिर बन रहा था। तो डॉक्टर साब आपको क्यों लगता है? क्यों विपक्ष नहीं आए? क्या वज़र थी? अब मैं ये थोड़ी कि जान सकता हूँ उनने क्या सोचके किया। उनको लगता है वो आज तक हिंदू-मुस्लिम को दो हिस्सों में देख करके हमेशा उस धगड़े के अदार पर मुस्लिम बोर्ट बेंग की चिंता करते हैं इसलिए नहीं गए? ऐसा में बान सकता हूँ. बाकी तो वो बताएंगे उनने क्यों नहीं गए? पर अभी आपने देखा कि राहुल गांदी शिवजी के दर्बार में गए, पूजा अर्चना उन्होंने की वो तस्वीरे भी आपने देखी हूए? भगवान राम के मंदिर पर उद्गाटन के समय क्यों नहीं गई? यह जवाब पुरा देश पूछ रहा उनसे? अब दिख मामलेम उनका ऐसा द्रष्टिकोंड क्यों होना चाहिए? तो भगवान राम आपको आशिरवाद देंगे और विपक्ष को नहीं आपको लगता है? यह हम थोड़ी के रहा थी. मैं राजनितिक तोर पर पूछ रहा हूँ. भगवान तो सब पर करपा करते हैं, लेकिन करपा पाने वाले की भागी भी तो होना चाहिए उनका अगर वो हमारे अपने समुदाय को अपमानित करते हैं, तो अपमान करने वाले समाज को विचार करना पड़ेगा नहीं कि इनके बारे में क्या करना चाहिए? पर रामलला आपको 400 पार पहुँचाएंगे इस बार? मैं यह सकता हूँ, यह मेरे हक्की बात भी नहीं, मैं मदेश की भेहतरी की बात करता हूँ, मदेश की भेहतरी की बात करूँ. तो वहाँ पर आपने देखा कि 2014 की बात करें, तो 27 आए, फिर 28 हो गई, इस बार 29 से 29? देखे, हम तो यह श्री प्रधानमंत्री के नेतरत में आप बता ऐसा हूँ आपके समूचा देश एक जो ठोकर के एक दल की सरकार बनाता है, यह बड़ी बात है, और दूसरी बात फिर 2019 में एक दल की सरकार बनाता है, मोदी जी के नेतरत में पूरा देश आज जिजधंग से खड़ा है, यह लोकतंत्र की परिपकवता भी है और जन्ता के स मोदी जी का एक अटूट इस्ता है, भारतियनता पार्टी के प्रति अगाद विश्वास है, उसका प्रेणाम एक निश्वत रूप से अखंड जनादेश मिल रहा है, कोई खंड जनादेश नहीं मिल रहा है, तो उस अखंड का एक आखड़ा दे जीजे न, डॉक्तर अगर आप इजाज़त देता हूं से अगर वो निर्णे की हम समिक्षा कर रहा है, हम तो पहले अपने राज्य के अंदर देखेंगे और उसके बाद हमको लगता है कि उस लिसा में कल्चर मिनिस्ट्री ने कुछ काम किया है, तो मुझे लगता कि पुरानी योजनाओं के आधार पर निश्वत रूप से उस प और उसे ढालने की कोशिश कर रहे हैं, और आप कहा रहे हैं, मैं मध्यप्रदेश पर ही केंद्रत भी रहना चाहता हूँ, मुझे इस वक्त इस चौपाल की मन्द से निउस 18 इंडिया के, आप मध्यप्रदेश की जनता को वो तीन बाते बता सकते हैं, जो आने वाले दिनों में आप पक्का लागू कर देंगे, वो कौन सी चीज़े होंगे? इसको रोजगार परक होगी, रोजगार की बड़े पेमाने पर हमारे यहां दरकार हैं और हम उस दिसा में आगे बढ़ेंगे. सिक्षा की व्यवस्था में सुधार करते हैं, हम यसरशी प्रदानमंत्री की नेतरत में सिक्षा के, सिक्षा नीती लागू करने में नंबर बन रहें, और अभी हमने देश के सकल पंजीर दर जीर जिसको बोलते हैं, उसमें नंबर बनाएं. हम निश्य दुरू से उसमें भी जाएंगे. उपलब्द संसाधनों के आधार पर हमारे जो संसाधन हैं, उनका बहतर उपियों करते हैं, जैसे माइनिंग के सेक्टर में हम देश में नंबर बनाएं. तो इस तरह से जो बनान चल का हमारा पार छेतर है. तो जहां जिस प्रक की ववस्था रहेगी, उसमें सब छेतर हम समान रूप से काम करके, प्रदेश को आड़े, साड़े आठ करोड जनता की बहतरी के लिए जो कर सकते हैं, जो रूर करें. डॉक्टर साब, आप हमारे इस मंच पर आए, मुक्यमंत्री बनने के बाद, पहली बार, अगर आपने साक्षात कर दिया, तो उसके लिए News 18 इंडिया को चुना, चौपाल के मंच को चुना, आपको खुब सारी शुक्ता हमना है. तो ये थे डॉक्टर मोहन यादब, जो ब अगर जरूर जीत लिया होगा इस चर्चाने, लेकिन मैं अनुरोद करूँगी मोहन यादर जी आप कुछ पल के लिए जरूर मंच पर रहें, और साथ ये अनुरोद करूँगी कि एडिटर न्यूज एट इंडिया और हिंदी डिजिटल जोती कमल जी मंच पर आएं, और मो तो सुना आपने सियाम डॉक्टर मोहन यादर का exclusive interview और इस interview को दौरान कई सारे सवाल जों से किये गए चाहे सत्ता पक्ष के हो, चाहे बेपक्ष के हो, चाहे कानून वेबस्था को लेकर हो, चाहे अन्ने राजियों की राजनीती को लेकर हो बे बाकिस से जवाब दिया मुख्य मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने और आप देखिए कि बार बार जब उनसे एक नमबर पूछा जा रहा था लोग सभाई लक्षन के लिए तो उनका यही कहना था कि बीजेपी ने जो तैक कर दिया है मानने प्रधान मंत्री नरेंदर आप दिया बीजेपी में सब कुछ ठीक है सब कुछ तैकि बिहार की राजनिती में जब निटीश कुमार को लेकर उनसे सवाल गया तो उनका यही कहना था Kiguho परसनली तो उनको नहीं जानते हैं लेकिन अच्छा खासा कारेकाल जरूर उन्होंने राजनीती को डिया है तो जाहिर सी बात है कि बीजेपी के साथ जब पहले नितीश कुमार ने काम किया बहुत बहतरीन तरीके से बिहार को एक नई दिशा दी गई और इस बार फिर से नित इश कुमार बहतरीन प्रदर्शन करके दिखाएंगे ये तमाम सवाल जो बिहार और उतरप्रदेश की राजनीती को लेकर भी किये गए उन्होंने बहतरीन तरीके से जवाब दिये वहाँ उत्राखंड में लागू हो गया है आसम में कहा जा रहा है हिमन्त अब इस्वा सर्मा की तरफ से कि वो भी सोच रहे हैं कड़े फैसले ले ही रहे हैं तो यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या आप लेकर आएंगे लेकिन आपका विचार क्या है मेरा विचार मोदी जी के साथ चलनेगा यूसी सी के फेवर में है आप मैंने फिर कहा कि जैसे हमारी भारत सर्कार चाहेगी निश्यत रूप से हम वो सब करेंगे तो देखा आपने यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर भी उनका साथ तोर पर कहना था कि जैसा भारत सरकार करेगी वैसा ही वो लागू करेंगे जाहिर से बात है कि जो सरकार ने तै किया माने नी प्रधान मंतरी नरे अंद्रमोदी ने तै किया उसी क्याधार पर मद्धर प्रदेश में भी तमाम जो निर्न है वो लिए जाएंगे बक्त एक छोटे से ब्रिक करेंदी तरी निउस इटी